हेलो अभीवन केलते हैं आप सब लोग मैं सुमिता मेरी उपीव चैनल पर आपका स्वागत है हमारा जो है सीरीज चल रही है यूपीटेट 2021 जो कि हमारे सीटेट में भी काफी हैल्पूर लहेगी तो हम लोग जो है सस्टी में हिस्ट्री सब्जेक्ट पहले बढ़ रहे हैं तो इसके कुछ वीडियो मैंने अप्लोड कर दिये है और आज हमारा लैस्ट वीडियो है इतिहास के इस्तिरोध यानिकि हमारी जो हिस्ट्री है जो इतिहास है उसके कौन से ऐसे ऐसे इस्तिरोध है जिनसे हमें अपने पास्ट के बारे में पता चलता है तो आज हम इनके बारे में ही थोड़ी सी बेसिक इंफोर्मेशन लेते हैं और इस जो भी मैं चीजे बताऊंगी जो इस प्रोथ है इनके बारे में detail में हम one by one पढ़ेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक तो सबसे पेला देखें भाति यह अज़े इंफ आज के इत्रोथ है सबसे पढ़ा हमारा है धार्मकरंथ एंफे हाज से केवा हम समसाइं करंथ और धर्ड है विरेश्यों की विबरन और नैसर आ पुरातत है समंधी साक्ष्य तो सबसे पहली हमारा आता है देखिए धार्मक रिखवेट, यजवेट, सामपेट, और अर्थुरेट अब इनके में जो पेसिए हैं कि आपके लिए लेका राऊंगी तो अभी हम सिफ इस रोट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो next है हमारा पेतों में यक्यों एवं कर्म कांडों के विधान को अच्छी विकार समझने के लिए ब्रहामत ग्रंथों की रशना होई है। जैसे कि आखर ग्रंथों में जो है दाशनिक एवं रहस्त आत्मक विश्यों का बरण होता है। जो संख्या में साथ हैं। अब जैसे कि आखर ग्रंथों जैसे कि पूछ सकते हैं कि इनकी संख्या कितनी है तो इनकी संख्या साथ है। और इसमें दार्षनिक Eoam रहस्ताहत्म मिष्णों के वारे में जानकारी मिलती है बैसे जैसे कि उपनिषयत उप निशिद क्या है? निशिद क्या है कि बैतिक सायत्थे के अंतिन भार है इसलिए इंको जो है बेतान्त भी कहा गया है उपनिश्यद को ही बेगान कहा गई है बैषकाल की कुछ पिमुब दर्शन है और जो दर्शन है उनकी पिरवर्टा कौन-कौन से है यह देखे जो लेखे संस्कृत जो लोग युपी-टैड में लेते हैं याखी सी-टैड में लेते हैं तो आइकि जैसे कि आपका बैडिका की कुछ पिर्वुक दर्शन जो है और उनकी दर्शन की प्रिवर्टतक हैं तो वह भी मैं आपको इसमें बताती चलिए यही कॉन-कॉन से सबसे पहला आपका सांथ के है आपका दर्शन जो है जिसे लिखा हैP Ape-Dran radi. दूसरे है आपका योक्र्यक योकन के है Pantragli. और वेशेसिक कम ओर कर्राव, न्यायक इसके है गोतम, पूर्मिमान्षा जैनियी और उत्तरमिमानषा इसके है इसके है ड्यास और चार्वाक चार्वाक के है तो यह जो हमारे पिल्मुद दर्शन है, साथ दर्शन बताए रहे हैं, और साथ दर्शन के यह सारे प्रिवर्ट तक है, तो यह important है, इसमें आप भी देखे होंगे, कोशन आते हैं, कि सांत दर्शन के प्रिवर्ट तक कौन है, तो यह कोशन आया है, कपिल जी है, योग से भी यह दर्शन के आपत्रवर्तक कौन है या फिर पूर्विमाणशा के कौन हैं यह कोशन कोमन है यह कोशन ही पीटाइक में आए हैं नैसे हमारा बहुत धाल गिरंद अपिक हम इनके पारे में जो है नॉर्मल बेसिक सी इंफोल्मेशन है और टिटेग में जब हमारा टॉपिक आएगा तो हम इसके बारे में अच्छे से जालेंगे तो पहले जालेते हैं कि बहुत धाल गिरंद क्या है यह जो है पाली भाशा में लिखे रहे हैं तो और गुद्ध के जो पूर्व के जीवन का बरण जो है वो चातव गठाओं में मिलता है बहुत गिरंदों में त्रिपटक जो है सबसे महत पूर है अब कोशन यूपिटक में त्रिपटक भी आया था कि त्रिपटक किस से रिलेटेड है तो यह हमारे बहुत गिरंद से रिलेटेड है बहुत धाल में है तो जो है त्रिपटक कौन है त्रिपटक तीन है कौन-कौन एक दोर है आपका आसुत पिटक, बिनापिटक और अधिधाम पिटक ठीक है यह का बॉधान गर्थ नैस्ट है हमारा जैन गर्थ जैन गर्थ क्यों सा है जैन गर्थ इसकी रचना जो है प्राकरत अधाशा में हुई है और इसकी जो पिटक है वो कौन है महामीर स्वामी जी है और उनकी द्वारा दिये गए जो मौलिक के दान है वो चोले प्नाची गर्थों में है जैन कर्थों का संकलन जो है बुग गुजरात बनलभी में जो है हुआ था इशा की छटी सताथी में हुआ था और नयर्स हमारा टॉपिक था ए%. अब इत्वासी के पम वन किया है, इनमें क्या होता है उनमे जो है इन्हें धन्मेंतर साहिति भी कहते हैं, यह इसका दूसरा नम धन्मेंतर साहिति हैं. ये अपने धन्मेंतर साहिति एक पॉश्न में ऐसी भुनदाप tutti getsma हो गारा कि फह थती है कि मौशन में आच टुखी है, फिन कि नौरिज है, इसे इन गिरंदों में हमें भार्थी समाज के राजनेतिक एबम सांस्कितिक इतिहास को जानने में मदब मिलती है, किसमें मदब मिलती है, जो हमारे एतिहासिक एबम समसारी गिरंद है, उसमें या धर्मेतर गिरंद है, उसमें हम किस को जानते है, भार्थी समाज का जो राजनेतिक एबम सांस्किति इतिहार जो है उसको जानने में हमें है भी मिलती है तो उसमें से कुछ के जो है मैं आपको नाम बता देरी हूँ जैसे पौरे एक्जाम्पिर कर सके हैर ज़नों के आम कोश्ण में ने ले लाउंगे ताब आपो इनक्या राटर के बारे मी भी बताऊंगी तो इसमें इसमें हमें क्या मिलता है, हमारे समार से राशनीती और सांस्किती कितिहास को जाने की इंफोर्मेशन हमें मिलती है, तो ऐसे और बहुत से हैं, दूसरा है हमारा विदेश्यों के विप्रण, विदेश्यों के विप्रण में क्या हैगा, विदेशी यात्री है, जान इस में हमें भारत के विपरण से भारत है में बहते में जनीचा, 저प अникиwestर में आत्रिया तो बिदेशी आक्रियु एवं लेक्षकों के विपरण से भार्ती एकिहासी जानकारी mirth उन्होंने जो देखा अपना experience उसमें लिखा हूँ तो बिदेशी आत्रियू एवों लेखकों के विप्रत से भार्ती एजिहास की जानकारी हमें मिलती है तो इसको जो है रोल तीन खागों में बाटा जैसे की सबस् довольно आपको युणामी लेखकत जानी की लोमन लेखक कि तो इसमें आपके काथ तूरर है चीनी लेखक श्वायान है है खायां है हेंसेंगये चाव शू आदी है , आप आप यह देखा ओगा कि assistants जो हम हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे तह हमें आगे रही पता चलेगा कौन सा जो है बिदेशी किस के राज़ा के कॉल में आया था और उन्होंने क्या किया था तो यह दो फी मेंन इंफमेशन है दो है रिजुनामि लेकक इनको बाटा खेंट ए चीछी लेकक इनोंने हमारे खारक के बारे मेंcing कमेंशन के दिए लिगायन है, हेंसां है,疾ोिकां है, इसते है चाह, कुवाधि है फिर अर्भी लेकक, अर्भी लेकक में हमारा अलवरुनी है, सुलेमान है, अलमशूदी है, इसे भी हमें अपने इतिहास के इतिहास के बारे में जाने में है पिलिए, क्योंकि इन्होंने अपने लेक में लिखा है, फिर नए से हमारा पुरातक्त संबन्दी साक्षी, जो की हम महारख मिलते हैं या भव्वान है, मूर्ती है, चित्रकला है, इनके भारे में हम जानते हैं कि हमारा पुराने टाइम में किया रिकल केसे किस तरीके से क्या हुआ था अभी लिएको से पता चलता है कि कौन सी लिपी का यूच होता था कैसे क्या होता था इस मारक्सी कि भई किस तरीके की लोग बनाते थे किस तरीके की लोग चुत्रकला करते थे किस तरीके से लोग रहते थे तो ये सारे इस्त्रोज जो हमें पुड़ात्त समंधी सांच से मिलते हैं तो टोटल अगर हम जाने तो इतिहास के मुखे इधिरोष सारी चीजों को मिला है तो एक हम आश्षिं के समय में काथा तरह पूरा हम्मारत भालत है हिस्तिहास के पूरा हम्मारत के समय बालता है तो एक आश längओ इंपोड़ें भालती इतिहास के О传ीए है इन OFSकति इंगान इस मेंस समय बहुत है तो इसमें बैडिक है, बहुत है, जैन है, या पिर हमारी बैडिक दिरंथ कितने हैं, हमारी उपनिशत कितने हैं और हमारे बिदेशी यातरी कौन-कौन है जो भारत में आएक हैं, जो लिखर की रूमनों ने अपनी एक्षीरेंस लिखे हैं, इनके राइटर हैं, यह सारी कोश यह सांग के कबिल है, योग के पंतजली है, और आपके बैसे सुके कडाय है, नियार के गौतम है, यह सब आते हैं, नियार दर्शन भी पर बलत को हैं, गौतम है, तो यह इंपोड़न था, इसलिए मैंने सोचा कि आपको जो है यह त्यास की स्थोथ भी होने जाएं, क्योंक कि और जगे से आपको ना मिल लए हूँ, तो भई आपको करना क्या है, आज के लिए इतना ही, और कर मैं नहीं टॉपिक के साथ फिर से लेकर आँची वीडियो, तब तक आप लोग भई शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, और कमेंट बॉक्स में कि यह No कि इतना ही, च Sap लोगед में मुपिक कैना ही, ऑफको कि अूब लेकर भी आपकी करो कर से लेकर ही, और कि दो, लेकि आपको कर दो, सब्सक्राइब के साथ